हेलो फ्रेंड इलाहबादी किचन में आपका स्वाज़त है फ्रेंड आज हम बनाएगे क्रिस्पी पोटाइटो स्नेक जो खाने में बहुत ही पुरकुरे और स्पाइसी है ये बहुत ही इजी रेस्पी है इसे आप जड़ पर तैयार कर सकते हैं अब हम क्रिस्पी पोटाइटो जड़ बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए हम 7-8 बॉयल्ड आलो लेंगे और उसे कद्दू कस से क्रेश कर लेंगे और हम 100 ग्राम पनीर लिए और उसको भी आलो में कद्दू कस कर लेंगे अब इसे शुरी स्टारा के लिए हम इसमें कुछ मसाले और्ड करेंगे इसके लिए एधा चमच जीरा पाऊटर आधा चमच काली मर्च पाऊडर एक चमच चाट मसाला एक चमच नमक कट्टा हुआ बहरा धनिया, तीन-चार कटी हुई हरी मिर्च, आधा चमच, रड़ी चिली पाउडर, सभी चीजों को डाल कर अच्छी तरह से मिला लेंगे, और इसे दो की रूप में तयार कर लेंगे, अब डो को दो भागों में बांट लेंगे, अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगा कर एक भाग को हम लोर उपर रखकर हाथों की सहायता से चप्टा कर लेंगे, अब इसे एक नाइव की सहायता से दोनों तरफ से बराबर कर लेंगे और अपने मन चाहे आकार में काट लेंगे हमने इसे ट्रेंगल आकार में काटा है अब हमारे आलुक इसने त्यार हो गया है अब हमें बाउल लेंगे और उसमें तीन चम्मच कारण फ्लो या अरा रोट लेंगे और उसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर गोल तयार कर लेंगे अब हमारा गोल तैयार हो गया है अब हम एक प्लेट लेंगे उसमें मैगी के दो तिन पैकेट को छोटे छोटे भागों में तोड़ लेंगे और तैयार इसने को गोल में डूबा कर मैगी से कोटिंग कर लेंगे और इसे गर्म तेल में डाल कर फ्राई कर लेंगे इसको हमें हाई फ्लेम पर बोल्डर होने तक फ्राई करना है अब हमारे इसनेक अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं इन्हें हम प्लेट मर निकाल लेंगे इसे हम ग्रीन चटनी या सॉस के साथ सर्म करेंगे हमारे कुटोटो स्नेक काफी क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं ये उपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है जो खाने में बहुत ही लाजवाग है